प्राइम टीवी सच साहत कॉलिस्ट्रॉल स्थर को कम करने में मदद करता है प्राइम टीवी प्राइम टीवी प्राइम टीवी को उत्तर प्रदेश बीजेपी का नया अध्यक्ष बनाए गया है गुपेंद्र सिंग चौधरी योगी सरकार के कैमिनेट बनतरी है जो शरी में कॉलिस्ट्रॉल स्थर को बनाए रखने के लिए बड़ा दाउ इसमें ऐसे ऐसे और चौधरी बने यूपी बीजेपी के अध्यक्ष मिशन दोहजार चौबिस के लिए पाचे निखेला बड़ा दाउ चौधरी भाजपा के हैं चौधवे प्रदेश अध्यक्ष जिले में भाजपा की राजनीती पर होगा बड़ा असर सरकार और संगठन में बना रहेगा तान मेर लोगसबा चुनाब दोहजार चौबिस में मिशन एटी को पूरा करने के लिए भाजपा ने प्रदेश सरकार के पंचायती राजमंत्री पश्चिम यूपी के बड़े जाट नेता भूपेंद्र सिंग चौधरी को पाटी का प्रदेश अध्यक्ष निउप्त किया यूपी के नए बीजेपी अध्यक्ष बनाई गए भूपेंद्र सिंग चौधरी जाट बिरादरी और पश्चिम यूपी में मजबूत पकड़ रखते हैं दरसल चौधरी के निउप्ती से ना केवल पाटी ने जाट बोट बैंक को साधा बलकि लगतार दूसरी बार पिछड़े बर्द से प्रदेश अध्यक्ष निउप्त कर पश्चिम से पूर्वानचल तक पिछड़े और अती पिछड़े बोट बैंक को भी साधनी की कोशिश की है चौधरी भाजपा के चौधरी प्रदेश अध्यक्ष है और पार्टी ने पहली बार किसी जाट नेता को संगठं की कमान सौपी है भूपेंद्र चौधरी का जर्म मुरादाबार जिले के महेंद्री सिकंदरपुर गाम में 1966 में एक किसान परिवार में हुआ था भूपेंद्र सिंग चौधरी की सुर्वाती सिक्षा गाम के ही प्रात्मिक स्कूल में हुई और फिर मुरादाबाद के आरेल इंटर कॉलेज से उन्होंने बारवी तक की पढ़ाई की वो आगे चलकर विश्व हिंदू परिशत से जुड़े और फिर 1991 में उन्होंने बीजेपी जॉइन की अभी फिलाल यूपी विधान परिशत के सदस से हैं उन्हें 10 जून 2016 को उत्तरप्रदेश विधान सबा परिशत का सदस से चुना गया था साथ ही 2012 में वो बीजेपी के छेत्री अध्यक्ष रहे 1999 के लोकसभा चुनाव में संबल सीट पर उनका सामना मुलायम सिंग यादर से हुआ इस चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा इसके बाद उन्होंने संग्ठन में अलग-अलग स्तर पर कई जिम्मेदारियों को निभाया जिन में छेत्री मंत्री छेत्री अध्यक्ष भी शामिल है इसके बाद 2016 में बीजेपी ने चौदरी को मलसी के लिए नामित किया और साल 2017 में सरकार बनने के बाद उन्हें पंचायती राजविभाग का अध्यक्ष बनाये गया इस तरह से भूपेंद सिंग चौदरी को राजविभाग का दर्जा योगी सरकार के पहले कारिकाल में ही मिल गया तो वही योगी सरकार के दूसरे कारकार में उन्हें एक बार फिर पंचायती राध विभाग का मंतरी बनाया गया इस तरह से उन्हें क्याबिनेट मंतरी का दर्जा मिल गया इसके बाद अब उन्हें संग्ठन में बड़ी जिम्मेदारी दी गई है यूपी का बिजेपी अध्यक्ष चुना गया कौर्टलब है कि केंद्री ग्रह मंतरी अमिट शा के करीबी भूबेग चौदरी को प्रदेश अध्यक्ष बनाई जाने से पार्टी को लोगसभा चुनाव में पश्चिमी यूपी में जाट वोट बैंक को साधने में आसानी होगी आगामी लोगसभा चुनाव के मद्य नजर पार्टी को प्रदेश अध्यक्ष के रूप में एक अनुभवी और कद्दावर नेता के साथ ऐसे नेता की तालाश थी जो वोट बैंक के लिहाद से भी मुफीद हो साथ इस सरकार और संगठन में तालमेल बनाने के साथ आरेसेस और विचार परिवार की संगठनों की अपेक्षाओं पर भी खरा उतर सकता हो प्रदेश अध्यक्षपत को लेकर विबिन दावेदारों के बीच तीन चार महीने से चलती दोड के बीच पार्टी की सीष नेत्रत और आरेसेस ने चौदरी को प्रदेश अध्यक्षपत के लिए सबसे उप्युक्त माना बतादे की भाजपा के निर्वर्त मान प्रदेश अध्यक्षपत स्वतंद्र देव सिंग का तीन साल का कारिकाल 16 जुलाई को समाथ हो गया था जिसके बाद उनोंने 27 जुलाई को पार्टी के प्रदेश अध्यक्षपत से इस्तीफा दे दिया था उसके बाद से ही प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति को लेकर लखनाओं से दिल्ली तक चर्चाओं और अजकलों का दौर चल रहा था और अंत में प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौदरी को बनाने की खोश्रा हुई तो दर भाजपा के नवनियुक्ति प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद भूपेंद्र सिंग्चौदरी ने कहा कि वो पाची और कारिकरताओं क्या पेक्षाओं के अनुसार काम करेंगे उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में भाजपा कस्टांगचन बोध स्तर तक खड़ा है 2024 में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रवत्व में यूपी की सभी 80 लोकसभा सीटों पर भाजपा जीतेगी खैर अब देखना ये होगा कि भाजपा द्वारा यूपी बीजेपी अध्यक्षी बनाई जाने के बाद भाजपा 2024 में जाट बर्ध के वोटों को किस हद तक साथ पाएगी वियो रिपोर्ट प्राइम टीवी फिलाल हमाई खास रिपोर्ट में पस इतना ही देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं